चलिए आज कुछ न्याज सीख लेते हैं बाइक के रिलेटिव जैसा कि आप लोग देख रहा है मेरे पास रोयल इंड फिल्ड कलासिक 350 इसी बुलेट बैक है और यहां पर देखिए फ्रंट में भी डिस ब्रेक लगा हुआ है तो आपने हां पर देखें रियर में भी डिस ब् ब्रोपर अभी से इस इस दिस स्मस्ट जाब पर रहा है। जैसे हम डिस्क बरेक को पैडिल को दवाते हैं तो फ्रोड़य जाब हो जाता है, फिर तो आटमाटिक यहाय कर फूर जेया लेकिन यह बख़ोला ठोल्वटेती सुठों घू याज भी इसका जाब नहिं है इसका फॉनेद्र लेकिति край Ihr कि अब मास्टर सेलेंडर अब से उन्दर से लगा आ है मास्टर सेलेंडर कर दो कि ऐसे पड़ा रहे तो में पर लीचे रहे था देखिए इसका जो बके जाम हो गया आभे रण नहीं को देखिये उल्प परये निखालना पर चलिए फटा-फट से इसको खोल करके बाहर निकाल लेते हैं अगर हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लिजेगा तो भेदियों में देरी नहीं करते हैं चलिए फटा-फट से वीडियो को स्टेक दोनों बॉल्ट को 10 mm के रिंग स्पिनर से खोल करके बाहर निकाल लेंगे फिर उसके बाद यह आप लाक देखते हैं इस लाक को बाहर निकाल लेंगे इस पीन को बाहर निकाल लेंग ताकि इसका कनेक्टन जो है जो डिसकनेक्ट हो जाए इस प्रोपर यह आपन हो जाएग यहां पर देखिए बकेट एसम्बली जो था है मेरा खुल करके बाहर आ गया अब इसके अंदर देख रहे है बकेट जो है यह जाम पर रहा है अब इसके उपर यह लग देख रहे है इस लग को पहले हम बाहर निकालेंगे इस लग को बाहर निकालने के लिए इस लग पिलास का यूज करेंगे इसको इस तरह से दवाएंगे देखिए लाग जो है जो मेरा खुल करके बाहर आगया इसके अंदर से यहां से अब आप सोच रहे हैं कि मास्टर सेलेंडर किट को और चेंज कीजिएगा आपको बहुत ही आप महगा पर जाएगा अगर डिस जाम हो रहा है रियर वाला तो आप इसके अंदर जो बाकेट लगता है इस बाकेट को भी आप अलग से चेंज कर सकते हैं इसका प्रैस यहीं दो से धाय सो तक होगा आपको प्रैस इम इसका बट लेंगे इसका पार्ट नमर भी दिख ला प्रैस कुछ लेला ना स्कुड्रावर इसका मदद से थोरा इसको दवाब यहीं तरह से देखिए यहांपे अब को पिलास का मदद तो बाहर निकल लेंगे हैं इसका बाहर निकल गया यहांपे है इसके अंदर ने थोड़ा बहुत ताम ज्हां होगा देखेँ इसका यह दिस बॉकेट यहां पर देखें लिखा और इसका यह पाट्ण रोगया कि आप यहांपर देखें दिश्क बॉकेट का यह पाट्नमर आप यहांपर लिख ले हैं मजोर्य किट रिय एंसी एंटी यह रियर वाले बिर्ट इस बॉकेट बॉकेट है कि यह रोल इन्फिल्ट का जन सब्सक्राइब यहां पर देखिए अब इसको पहले हम इसके अंदर आपको यह चैपने और है इसके अंदर फॉल डिंग्ट कुट है आप यहां पर देखें काई यह चैपने फैबर जो लगा है पर आपको फिट हो जगा इसका जो निकालना कैसे यह भी आपको बतलाएंगे और इस तरह का छोटा सा पेचकस ले लेना और इसके पेचकस के मदद इसको इस तरह साब को आस्ते आस्ते बाहर निकाल लेना है कि यह जो इसी के प्रॉब्लम से इसका डिस्क बॉकेट जाम हो रहा था अगर आपके बैक में खराप नहीं है फैबात आप उसको चैंज नहीं कीजिएगा आप सिर्फ और सिर्फ इसका बकेट चैंज कीजिएगा कि अग Okay मुस्तों इसको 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 नोच बीलाष कमदद इसको थोड़ा इसको रण से रन करके इसको बाहर निकाल लिए अब इसका प्रप्रक्रा प्रेसी के अंदर बाहर निकल गया अब इसको अदर वार्टर वाटर सी सको पेट्रोल या डिजल से वास्ट नहीं करना है तो फ्रेंगे इसको अच्छा से यहां बुस्को फिट करना है बूस्टिक भूस पूसको कदें देख स्काइब Plan फ्राइर से नरें तरह से यहां तरह से डाल यह दर्धियाए इसको अंदर चला lassen इसको कुछ भी नहीं करना है आपको दबाएंगे कैसे पूराना वाला जो बूश जो हम बाहर निकाले तो उस बूश को इस पर रख देना है और पिलास के मदल से थोड़ा थोड़ा आपको ड़ाव डालना है इस तरह से प्रोपर अंदर चला गए आपको इसमें फिट करना पढ़ा इसका बखेट बखेट करने के लिए अपको सबसे पर लिए यह पीन देख रहे हैं इसके अंदर आपको डाल जो एक यह वार्शल जो आपको बुस्ट के साथ आपको मिल रहा था पिर उसके बाद डालना है यह डालना है विसका जो कलर बना हुआ है यहां पे इसको आपको ऊपर की तरह रखना हो गया मिश के बाद दालना है देख्थ इसके साथ के प्रीक नहीए नजी आपको मिलड़ा इस सपीरिंग को इसके अंदर इसतर सकते हैं घिए tvके तो आटम मेरा बन करके त्यार होगे आजब हम इसको क्या करेंगे इसके अंदर प्रपर फिट टूपर जोंग में आड़ी का यह इस तरह से वर्क नहीं और अधा जाम पर राहा tilt देखें किस तरह से वर्क कर रहा है हम इसको क्या करेंगे इसके अंदर पहले लाख फिट नहीं करेंगे इसको ऐसे ही छोड़ देना है इसको पाव हम फिट करेंगे बैक में इस मास्टर सलेंडर किट को दवाते हैं तो बैक लाट जलता है उसी का रियर में ब्रेक स्वीच लेना है हम इस लाख को यहाँ पर प्रोपर फिट कर लेंगे पहले इसके अंदर नया वाला डिस आल डालेंगे इसके अंदर एक बुंद भी आल नहीं आपको देखनों को मिलेगा देखिए मेरे पास यह हैं डॉट थी ब्रेक वाले आप देखें ब्रेक एंड कलॉच अब उसके बाद आपको करना कि आपको आजाना है बैक के रीर में पर यह जो आप न्यट देखे अर इस एर बेल्ट खोलकर बाहर निकाल देनों पुछ और नहीं आपको पाडल डबसक्र बूंद करके आउनड को नहीं पूस्करना है इसको खोल करके 15-20 में इसको आइसे ही चोड़ना है आपको इसके नीचे में डभी रखता है ताकि इसके अंदर से जो भी आईल बाहर आएगा वैज डबी के अंदर चला जाएगा देखर आप बुंद बुंद करके एर बाहर निकल रहा है और इसके अंदर आपको आईल भी शेकप करना है क्योंकि आईल जल्दी बाहरा है कि इसमेर करते हैं इसको टैंट कर लेता है यहां पर देखिए इस नट को हम टीरिंग से लिए अपन के क्योंकि इसके उपर जो इसके ऊपर देख रहा थोरा साभी घात नहीं बनाई इसका घात जो खराप हो इसलिए इसमें 8 mm का रिंग इस्पिनर प्रूपर नही इसलिए मुझे तीरिं सेसबाल्ट को आपन करना परा फुल टैंट कर लेंगे इसका जो लाक है इसका में जो लाक आपन इसलाप खिट कर लेना है आप इसका हुआ है जाग मरा पर तो टोटोट हो गया है कर लेकिल हो गया और यहाँ पर मास्टर सेपयर नहीं तर देखिए यहां पर जैसे जिस्क को रहा है क्यों लुद स्टुम जैसा कंप्लीट हो गया आप यहां देख रहे हैं इस तो प्रॉपर डिस्क कर रहा हुआ आपको बतलाई थे हैं यहां से कब आपको अरज़स्ट करना परेगा इस नट के पास से तर्फ करना परेगा शंब की आपका स्पाइडल से और पास से आपे Orange कर सकते थे हैं इस तरह भीडियो में थैंक यू सो मच